गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, इस वीडियो में मैं आपको term 2 के प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन के बारे में बता रही हूँ, आपको फ़ाइल कैसे प्रिपेयर करनी है। तो यहाँ पे मेरे पास एंजल लैब मैनुअल है जो आप लोगों को बताई हुई है, उसके अंदर एक्सपेरिमेंट नंबर्स के अकॉर्डिंग मैं आपको बता दूँगी कि क्या सीक्वेंस रहेगा आपका और कैसे आपको लिखना है फाइल के अंदर। तो ये जो एक्सपेरिमेंट नंबर नीचे हैंड रिटन दिख रहे हैं आपको, experiment number 8, experiment number fourth A, fourth B, fourth C, ये आपकी सीक्वेंस रहेगी। इस सीक्वेंस में आपको 15 प्रैक्टिकल करने हैं। इसके जो फ्रंट में प्रै-, अ, 1 2 3 लिखा है, ये सीक्वेंस है जो आपका उसमें रहेगा लैब मैनुअल में। अब मैं आपको इस लैब मैनुअल के अकॉर्डिंग ही बताऊंगी कौन सा प्रैक्टिकल कैसे आपको फाइल के अंदर लिखना है। सो, जैसा आप लोगों ने देखा है कि एक्सपेरिमेंट नंबर 8 अपने को फर्स्ट एक्सपेरिमेंट लिखना है। ये आपके अनियन रूट टिप की स्लाइड्स प्रिपरेशन होती है, माइटोसिस उसका है, ठीक है। तो इसमें आपको कैसे लिखना है, सेम, अ, एक्सपेरिमेंट नंबर 1, एम लिखना है, रिक्वायरमेंट लिखना है, प्रोसीजर भी लिखना है, और उसके बाद ये सब स्लाइड्स की, अ, जो डायग्राम्स है ये आपको बनाने हैं, सारी स्लाइड्स के डायग्राम्स बनाने हैं, ठीक है। नेक्स्ट पेज पे हम देखते हैं इसके, अ, स्ट-, अ, स्टेज वाइज जो है पॉइंट्स दे रखे हैं, कमेंट्स, ये भी आपको लिखने हैं। हो सके तो लाइक मेटाफेज के सामने ही जिस, अ, वाइट पेज पे आप डायग्राम बनाओ उसी के सामने कमेंट्स लिखना, और लास्ट में प्रिकॉशंस भी लिखनी है, ठीक है। एक्स-, अब चलते हैं अपन एक्सपेरिमेंट नंबर 2। आप इसमें भी कंफ्यूज मत रहिएगा कि हम जो experiment number 1 2 3 4 कर रहे हैं वो पार्ट ए के ही हैं, fourth A B C part A के हैं। जो सेक्शन बी है ना आपका लैब मैनुअल के अंदर पार्ट बी, वो आपके स्पॉटिंग का है, तो उसका एक्सपेरिमेंट नंबर 5 से शुरू होती है स्पॉटिंग, ठीक है। तो ये रहा आपका एक्सपेरिमेंट नंबर 2 जो आप लैब मैनुअल में करेंगे, और इसमें फोर्थ ए नंबर है, ठीक है। पीएच ऑफ वाटर सैंपल, तो आप ये देख रहे हैं, आपको वैसे पीडीएफ भी मिल जाएगा, लेकिन आपको इसके अंदर लाइक एम वैसे ही लिखना है, एम, रिक्वायरमेंट, प्रोसीजर सेम लिखना है। यहाँ पे टेबल के अंदर आपको, अ, स-, टैप वाटर, डिस्टिल वाटर लिखने की बजाय सैंपल ए एंड बी दो ही आप लेंगे ना, इसमें कोई कलर नहीं लिखेंगे आप। यहाँ पे आप लिखेंगे पीएच ओनली, यहाँ पे पीएच लिख के और उसकी पीएच लिख देंगे, कितनी पीएच आई उसके लिए आपको ब्लैंक छोड़ना है, वो मैं आपको ब-, पीडीएफ में भेज दूंगी। उसके बाद आपके रिजल्ट्स में ऐसे ही रहेगा, water sample A has this pH and B has this pH, तो आपको वैसे लिखना है। उसके बाद रिजल्ट में भी सेम रहेगा, आपको इसकी पीडीएफ मिल जाएगी कि आपको इसके अंदर क्या लिखना है। प्रिकॉशंस आपको हर एक्सपेरिमेंट के अंदर लिखने हैं। नेक्स्ट चलते हैं अपन फोर्थ बी पर।
तो फोर्थ बी में भी आपको एज it is लिखना है, इसमें आपको कुछ भी चेंज नहीं करना है, वही ऑब्जर्वेशन लिखनी है, वही कंक्लूजन प्रिकॉशन। और फोर्थ सी में आपको ऐसे ही लिखना है, लिविंग ऑर्गेनिज्म इसमें आपका एक्सपेरिमेंट है ये कि हम कोई वाटर सैंपल ले रहे हैं, उसके अंदर कौन से लिविंग ऑर्गेनिज्म हमें दिखाई दे रहे हैं। तो आपको सेम प्रोसीजर तक सेम लिखना है। जैसे ही हम ऑब्जर्वेशन पे जाएँगे तो ऑब्जर्वेशन में आपको एक दो डायग्राम बनाने हैं और उसी को लिख देना है। ऐसे नहीं लिखना draw the diagram and try to identify, ऐसा कुछ नहीं है। ऑब्जर्वेशन में आपको इनमें से जो भी दो डायग्राम आप बनाएँ, जैसे आप ले लीजिए कोकाई का ले लीजिए और बेसिली, ये दोनों बैक्टीरिया हैं, इसका ले लीजिए, या कोई इनमें से कोई भी दो डायग्राम लेके उसी को इसमें ऑब्जर्वेशन में लिखेंगे, यही आपका रिजल्ट होगा। ठीक है, तो ये तीनों एक्सपेरिमेंट समझ आए। उसके बाद अपन चलते हैं स्पॉटिंग पे। स्पॉटिंग में सबसे पहले आपके जो है एस्केरिस, एंटअमीबा, प्लाज्मोडियम, है ना। तो आपको ये ये कैसे लिखना है, देखिए एक्सपेरिमेंट नंबर नाइन में है। अब अगर आप आप एस्केरिस लिख रहे हैं, आपको इसमें रिक्वायरमेंट्स नहीं लिखनी है फर्स्ट ऑफ ऑल। यहाँ से आपको नेक्स्ट कोई भी प्रैक्टिकल, मतलब आगे जो भी लिखोगे अभी, इसमें आपको रिक्वायरमेंट नहीं लिखनी है, एम लिखना है to identify common disease causing organism. ठीक है, उसके बाद आपको वाइट पेज पे ये डायग्राम बनाना है, उसी के कॉर्नर पे आपको इसका क्लासिफिकेशन लिखना है और लाइनिंग पेज पे आपको कमेंट्स और सिम्टम्स लिखने हैं। मैं आपको दिखा देती हूँ किसी की फाइल रिटर्न कि आपको कैसे ये करना है। एक चीज़ का आप ध्यान रखेंगे कि जैसे एस्केरिस से अब आप एंटअमीबा बना रहे हैं तो एंटअमीबा को नेक्स्ट पेज पे बनाएँगे, वाइट पेज पे डायग्राम और लाइनिंग पेज पे कमेंट्स एंड सिम्टम्स, क्लासिफिकेशन भी वाइट पेज पे ही आएगा। और प्लाज्मोडियम वो पीडीएफ में मैंने लिख दिया है, जो हैंड रिटन मैंने लिखा है उसमें कि आपको कौन कौन से बनाने हैं, ठीक है ना। उसके बाद अपन नेक्स्ट पे आते हैं, जैसे ये देखिए आपको ओपंशिया बनाना है, यूफोर्बिया और कैक्टस, सेम वैसे ही कमेंट्स लिखने हैं, इनका कोई क्लासिफिकेशन नहीं है तो कोई क्लासिफिकेशन नहीं लिखना, प्रोसीजर रिक्वायरमेंट नहीं लिखना है स्पोर्टिंग में, सिर्फ एम लिखना है, लाइनिंग वाले पेज पे कमेंट्स और डायग्राम ड्रॉ करने हैं वाइट पेज पे। इसके बाद टेंथ ए बी सी में भी ऐसे है, सॉरी ए तो ये था ही, बी में कैमल ड्रॉ करना है और कैमल के कमेंट्स लिखने हैं। ऐसे ही आगे वाला एक्सपेरिमेंट आपको करना है, ठीक है। इसमें भी हाइड्रिला अगर आप बना रहे हैं एक पेज पे तो नेक्स्ट पेज पे आप नेक्स्ट वैलिसिनेरिया बनाएँगे और उसके लाइनिंग पेज पे कमेंट्स लिखेंगे। इसके अलावा कोई भी डाउट हो तो आप पूछ सकते हैं। मैं आपको ये बनी हुई फाइल की अभी साथ में दिखा रही हूँ कि कैसे आपको स्पॉटिंग बनानी है।
लाइक ये कैमल है है ना? इसने कैमल बनाया है, लेकिन इसमें भी ये मिस्टेक है कि ये रिक्वायरमेंट और प्रोसीजर नहीं आएगा, ओके? ये दोनों चीज़ें नहीं आएँगी। सीधा इसके कमेंट्स आएँगे, आपको हेडिंग लिखने की भी ज़रूरत नहीं है, एम लिखना है और कैमल के कमेंट्स लिखने हैं। और इस प्लेन पेज पे ये डायग्राम और ऐसे इसका ऊपर क्लासिफिकेशन जैसे दे रखा है वैसे क्लासिफिकेशन लिखना है। इसके अलावा आपको और रिक्वायरमेंट प्रोसीजर स्पॉटिंग में नहीं लिखनी है, ओके? इसमें एक एक्सपेरिमेंट जो मैं आपको यहाँ पे बताना भूल गई, ये फोर्थ सी के, फोर्थ ए बी सी के बाद third number experiment, experiment number third in your lab manual, और यहाँ पे आपके फिफ्थ नंबर पे वो आएगा। तो उसमें सिर्फ फिफ्थ नहीं आएगा, fifth, sixth, seventh and eighth आएँगे। उसके बाद इसको कंटिन्यू में आप ले जाना, क्योंकि इसमें क्या है, ये सॉइल वाले एक्सपेरिमेंट है जिसमें सॉइल के साथ में सॉइल का texture, moisture, moisture content, pH and water holding capacity, ये तीन, ये सब ये चारों एक्सपेरिमेंट भी यहाँ पे लिखे जाएँगे। ये यहीं पे आपको नोट करने हैं। ये एक्सपेरिमेंट नंबर थ्री है लैब मैनुअल में, और आपका fifth number, fifth, sixth, seventh, eighth आ जाएगा, और यहाँ से आपकी काउंटिंग शुरू हो जाएगी नाइन्थ, टेंथ से, ठीक है। ये थोड़ा सा चेंज है इसके अंदर, ये आप देख लीजिएगा। और इन इन एक्सपेरिमेंट्स को कैसे करना है, देखिए मैं आप लैब मैनुअल के अकॉर्डिंग भी बता देती हूँ, और उसके अलावा जो इसमें टेबल बनेगी वो टेबल मैं आपको अपन बना के आपको ग्रुप में पीडीएफ सेंड करूँगी। आपको टेबल लैब मैनुअल वाली नहीं बनानी है, वो बनानी है। अभी अपन चलते हैं सबसे पहले सॉइल के टेक्सचर वाले एक्सपेरिमेंट। देखिए ये टेक्सचर वाला एक्सपेरिमेंट है, तो इसमें आपको aim, procedure, aim, requirement, procedure same लिखना है। ऑब्जर्वेशन टेबल मैं आपको सेंड करूँगी, आपको वही बनानी है, मैं ऊपर लिख दूँगी ये इस एक्सपेरिमेंट की टेबल है, नेक्स्ट वाले की भी। उसके बाद है प्रिकॉशन आपको लिखना है। नेक्स्ट अपनी सॉइल वाली है, यहाँ पे आपको जो है ये कैलकुलेशन लिखनी है, अदरवाइज मैं आपको कैलकुलेशन और टेबल ये दोनों चीज़ें मैं आपको सेंड कर दूँगी पीडीएफ में। रिक्वायरमेंट प्रोसीजर सेम रखना है, रिजल्ट सेम, रिजल्ट भी मैं इसमें आपको लिख दूँगी, ठीक है। वाटर होल्डिंग कैपेसिटी के अंदर भी आपको टेबल नहीं बनानी है, एक बार टेबल के लिए स्पेस छोड़ोगे या मैं जो भेज रही हूँ वही बनानी है आपको। रिक्वायरमेंट रहेगा सेम, प्रोसीजर रहेगा सेम, और रिजल्ट भी इसमें मैं आपको बता दूँगी। डायग्राम आपको व्हाइट पेज पे बनाने हैं, टेबल भी चाहो तो आप व्हाइट पेज पे ड्रॉ कर सकते हो। उसके बाद है पीएच का, पीएच में भी प्रोसीजर सेम रहेगा, ऑब्जर्वेशन टेबल और रिजल्ट मैं आपको पीडीएफ में सेंड कर दूँगी। एक बात का ध्यान रखिएगा, ये ए बी सी डी चारों एक्सपेरिमेंट अलग अलग पेज पे करोगे। जैसे मैंने आपको बताया है कि fifth, sixth, seventh, eighth number experiment हो जाएगा। इस अकॉर्डिंग ओवरऑल आपके कितने एक्सपेरिमेंट हो जाएँगे देख लीजिए आप।
नाइनटीन ओके तो नाइनटीन एक्सपेरिमेंट्स आपको लिखने हैं, कोई डाउट हो तो आप स्कूल के कांटेक्ट नंबर पे फ़ोन करके मुझसे बात कर सकते हैं। या फिर आप स्कूल में आके मिल सकते हैं।